Hello friends and welcome to SSC guidance. आज का हमारा टॉपिक PROFIT AND LOSS का है। आज हमने इस चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट टाइप्स के क्वेश्चन लिए हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। ऐसे एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं और ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन होते हैं, बहुत ही सिंपल ट्रिक हम इसकी बताएंगे। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है छत्तीस किताबों की लागत मूल्य, ठीक है, छत्तीस किताबों की लागत मूल्य तीस किताबों के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो प्रतिशत लाभ ये यहाँ पूछा गया है। तो सिंपली यहाँ क्या करना है, जो बराबर दिया उसको बराबर कर देना है। यानी क्या दिया है कि छत्तीस किताबों की लागत मूल्य यानी कि थर्टी सिक्स बुक्स की सीपी, लागत मूल्य क्या है, cost price, CP equal to किसके है, तीस किताबों के सेलिंग प्राइस के, तो थर्टी बुक्स के सेलिंग प्राइस के बराबर है। अब यहाँ से सीपी और एसपी में हम अनुपात निकालेंगे तो सीपी अपॉन एसपी क्या आ जाएगा, थर्टी अपॉन थर्टी सिक्स। तो अगर अनुपात निकाले तो कितना आ जाएगा, सिक्स, सिक्स से डिवाइड कर दें तो पाँच अनुपात छः आ जाएगा। तो यहाँ से हम ले लेंगे सीपी को, डायरेक्ट सीपी ले लेंगे और एसपी को एसपी। तो सीपी यहाँ से कितना आ जाएगा, सीपी आ जाएगा, अनुपात में कितना है पाँच आया, तो हम सीपी को पाँच ले लेंगे क्योंकि हमें PERCENTAGE निकालना है तो हम डायरेक्ट ऐसे ही ले लेंगे, और एसपी को ले लेंगे सिक्स, सेलिंग प्राइस सिक्स। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एसपी ज़्यादा है, सेलिंग प्राइस ज़्यादा है, तो क्या होगा, लाभ ही होगा। तो लाभ PERCENTAGE हमसे पूछा गया, तो लाभ प्रतिशत यानी कि PROFIT PERCENTAGE क्या होता है, प्रॉफिट यानी कि प्रॉफिट कितना है वन, ठीक है, एक ज़्यादा है सीपी से तो प्रॉफिट वन होगा। प्रॉफिट अपॉन सीपी रखा जाता है जब भी PROFIT PERCENTAGE निकालते हैं। सीपी कितना है फाइव इंटू हंड्रेड, यहाँ से कितना आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट, यानी कि प्रॉफिट कितना होगा ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट होगा इसी स्थिति में। तो सिंपल हमें क्या करना है कि जो भी दिया हो उसको इक्वल कर देना है। क्या दिया था, थर्टी सिक्स किताबों की लागत वैल्यू यानी कि सीपी कॉस्ट प्राइस थर्टी बुक्स के सेलिंग प्राइस के इक्वल थी, तो दोनों को इक्वल किया, सीपी कॉस्ट प्राइस और एसपी सेलिंग प्राइस का अनुपात निकाल लिया और दोनों की वैल्यू हमने उसी अनुपात में सीधे ले ली, ठीक है, और यहाँ से हमने प्रॉफिट परसेंट निकाल दिया। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें दिया हुआ है कि पंद्रह वस्तुओं का लागत मूल्य दस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो प्रतिशत लाभ, इसमें सेम उसी तरह वही ट्रिक लगानी है हमें। पंद्रह वस्तुओं को क्या लागत मूल्य, तो फिफ्टीन आर्टिकल्स का क्या है CP cost price equal to किसके है, दस वस्तुओं के सेलिंग प्राइस के, यानी कि एसपी सेलिंग प्राइस के बराबर है। तो सेम वही कर देंगे, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस में अनुपात निकाल लेंगे, कितना आएगा टेन अपॉन फिफ्टीन, फाइव से डिवाइड करें तो टू अपॉन थ्री। तो सीपी को हम डायरेक्ट अनुपात में दो ले लेंगे और सेलिंग प्राइस को थ्री, तो सीपी इक्वल टू क्या आएगा टू और SP selling price equal to आएगा थ्री। हमें PROFIT PERCENTAGE चाहिए तो प्रॉफिट परसेंट इक्वल टू क्या होता है, प्रॉफिट, तो प्रॉफिट कितने का हो रहा है वन का, वन अपन, ठीक है, और नीचे क्या लिखते हैं प्रॉफिट परसेंट में, सीपी, सीपी कितना है टू इंटू हंड्रेड, तो यहाँ से कितना आ जाएगा फिफ्टी परसेंट, यानी कि प्रॉफिट कितना हो रहा है उसे फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, यही हो जाएगा हमारा आंसर। तो सिंपल क्वेश्चन है और सिंपल ही ट्रिक है, इसको आप तैयार कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड नंबर दिया हुआ है पांच वस्तुओं का विक्रय मूल्य तीन वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है, तो प्रतिशत लाभ या हानि, यानी कि लाभ हो रहा है तो लाभ प्रतिशत और हानि हो रही तो हानि प्रतिशत निकालना है। तो सेम वैसे ही लगा लेंगे, पांच वस्तुओं का विक्रय मूल्य यानी कि फाइव, पांच वस्तुओं का क्या हो जाएगा विक्रय मूल्य, सेलिंग प्राइस इक्वल टू है तीन वस्तुओं के क्रय मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस के इक्वल टू। ठीक है, अब यहाँ से क्या आ जाएगा S P upon C P equal to क्या होगा थ्री अपॉन फाइव। तो एस पी हम डायरेक्ट ले लेंगे ये, और अनुपात में हम सीधे दोनों की वैल्यू ले लेंगे। तो यहाँ से एस पी क्या आ गया थ्री और सी पी कॉस्ट प्राइस कितनी आ गई फाइव। तो यहाँ पे क्या हो रहा है सी पी ज़्यादा है, एस पी सेलिंग प्राइस कम है, तो हानि होगी ऐसी स्थिति में। और हानि प्रतिशत यानी कि लॉस PERCENTAGE क्या होगा, लॉस PERCENTAGE इक्वल टू होगा लॉस, लॉस कितने का है सी पी से कितना कम है एस पी टू, तो two upon C P, C P रखा जाता है नीचे, तो सी पी कितना है फाइव इंटू हंड्रेड, तो यहाँ से कितना आ जाएगा फोर्टी, तो यानी कि लॉस कितना होगा फोर्टी परसेंट। ऐसी कंडीशन में उसे फोर्टी परसेंट का लॉस होगा और यही हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है, तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है यदि दस वस्तुओं का क्रय मूल्य सोलह वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है तो प्रतिशत हानि, इसको भी लगा लेंगे। तो क्या हुआ दस वस्तुओं का क्रय मूल्य यानी कि selling cost price, cost price equal to है सोलह वस्तुओं के विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस के बराबर। ठीक है, तो यहाँ से कॉस्ट प्राइस, सॉरी यहाँ दस था, दस वस्तुओं का कॉस्ट प्राइस, तो सीपी यानी कि cost price upon selling price equal to क्या आ जाएगा सिक्सटीन अपान टेन। तो यहाँ से अगर इसका अनुपात निकाले तो क्या आएगा एट अपान फाइव, तो एट दे देंगे हम सीपी, डायरेक्ट अनुपात में हम दोनों की वैल्यू ले लेंगे। तो सीपी यहाँ से क्या आया, सीपी की वैल्यू आई एट और सेलिंग प्राइस एसपी की वैल्यू आई है फाइव। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, हानि होगी क्योंकि सीपी ज़्यादा है और सेलिंग प्राइस कम है। ठीक है, तो हानि हो रही है तो लॉस PERCENTAGE पूछा गया, लॉस परसेंट इक्वल टू क्या होता है लॉस, तो लॉस कितने का हो रहा है थ्री का, तो थ्री अपॉन सीपी, सीपी कितना है एट इंटू हंड्रेड, ये रख के यहाँ से हम PERCENTAGE निकालेंगे। तो ऐसे में यहाँ पर अगर वन बाई एट का अगर PERCENTAGE इंटू हंड्रेड के साथ PERCENTAGE पता हो तो वन बाई एट का PERCENTAGE में क्या होता है इंटू हंड्रेड होना ही चाहिए, PERCENTAGE निकाल रहे हैं तो इसका कितना होता है बारह सही एक बटे दो यानी साढ़े बारह होता है PERCENTAGE। ठीक है, तो यहाँ थ्री टाइम्स है, थ्री से मल्टीप्लाई भी है, तो इसको इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई भी करा लेंगे। ठीक है, तो यहाँ आ जाएगा सैंतीस सही एक बटे दो प्रतिशत। ठीक है, तो लॉस उसको सैंतीस सही एक बटे दो प्रतिशत का लॉस होगा। ठीक है, तो बस सिंपल वही ट्रिक हमें लगानी थी और सीपी कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस हमने निकाली और वहीं से लॉस परसेंट निकाल दिया। ठीक है, तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला टाइप का। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फाइव नंबर, ये नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन है, यानी कि डिफरेंट है पहले वाले से। तो इसमें क्या दिया होगी, तैंतीस मीटर कपड़े बेचकर एक व्यक्ति को ग्यारह मीटर कपड़े के क्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाता है, तो उसका प्रतिशत लाभ ज्ञात करें। तो इस क्वेश्चन को बताने से पहले मैं कुछ फार्मूले नोट कराना चाहूँगा जिनको आप नोट करने, इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं। और इस टाइप के क्वेश्चन जितने भी बनेंगे, ठीक है, वो बहुत ही आसानी से हो जाएंगे, बहुत ही सिंपल फार्मूले हैं। तो चलिए देख लीजिए। तो पहला फार्मूला है यहाँ, जब छत्तीस संतरे बेचने पर चार संतरों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ हो, यानी कि हमने यहाँ संतरों को के सापेक्ष बताया है, तो कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ क्या दिया हो, छत्तीस संतरे बेचने पर चार संतरों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो लाभ परसेंट क्या होगा, चार बटे छत्तीस, यानी कि जितने का लाभ हो रहा है जितने संतरों के क्रय मूल्य के बराबर। ये कब है, ये चीज ध्यान देना, क्रय मूल्य के बराबर लाभ हो रहा है तो चार बटे छत्तीस इंटू हंड्रेड परसेंट आंसर आ जाएगा। इसी तरह नेक्स्ट क्या है, छत्तीस संतरे बेचने पर चार संतरों को क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, तो जब क्रय मूल्य के बराबर हानि होगी तो जिसके जितने के क्रय मूल्य के बराबर हानि हो रही सेम उसको ऊपर और नीचे थर्टी सिक्स, कोई बदलाव नहीं, इंटू हंड्रेड परसेंट। ठीक है, तो ये दोनों फार्मूले कब लगेंगे, हानि और लाभ परसेंट के लिए, जब क्रय मूल्य के बराबर लाभ या हानि हो रही हो। ठीक है, लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो फार्मूले हैं इनको देखते हैं। कह रहा है कि छत्तीस संतरे बेचने पर चार संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर जब लाभ हो, यानी कि जब विक्रय मूल्य शब्द आ जाए तब क्या करेंगे, तो जब लाभ हो रहा होगा, लाभ प्रतिशत निकालना होगा तो क्या करेंगे, ऊपर तो जितने के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हो रहा हो उतनी वस्तुएं ऊपर लिखेंगे और नीचे जो टोटल होंगी जिनको बेचने पर ये निकल रहा होगा उसमें लेस कर देंगे, तो इन दोनों का कितना आएगा अंतर, बत्तीस, तो चार बटे बत्तीस इंटू सौ लिखेंगे। ठीक है, और नेक्स्ट क्या है कि छत्तीस वस्तु छत्तीस संतरे बेचने पर चार संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, तो हानि की स्थिति में क्या करना होगा, जब विक्रय मूल्य के बराबर हानि हो तो ये चीज याद रखना। तो ठीक है, तो क्या करेंगे, जितनी वस्तुओं के बराबर हानि हो रही हो विक्रय मूल्य के बराबर उसे ऊपर और नीचे दोनों को ऐड करके लिखेंगे। हानि वाली कंडीशन में जब हानि हो रही हो तो हानि प्रतिशत क्या होगा, चार बटे चालीस हो जाएगा, जब दोनों को ऐड करेंगे तो चालीस आएगा, तो चार बटे चालीस इंटू हंड्रेड परसेंट। ठीक है, ये फार्मूले बनेंगे। तो चार, ये चारों फार्मूले याद कर लीजिए, सिंपल फार्मूले हैं, बस ये याद रखना है कि क्रय मूल्य के बराबर लाभ या हानि प्रतिशत हो रहा है, लाभ या हानि पूछ रहा है या फिर विक्रय मूल्य के सापेक्ष, यानी कि जिन वस्तुओं, जितनी वस्तुओं का लाभ या हानि हो रहा है उनके क्रय मूल्य के बराबर लाभ या हानि है या विक्रय मूल्य के बराबर। ठीक है, यहीं से डिफरेंट हो जाएगा क्वेश्चन। ठीक है, तो चलिए वो क्वेश्चन देख लेते हैं।
तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि 33 मीटर कपड़े बेचकर एक व्यक्ति को 11 मीटर कपड़े के क्रय मूल्य के बराबर लाभ हो रहा है, ठीक है। तो लाभ प्रतिशत क्या आ जाएगा, प्रॉफिट PROFIT क्या आएगा, क्रय मूल्य के बराबर लाभ हो रहा है। तो सीधा ही करना था, जितनी वस्तुओं का लाभ हो बट्टे में टोटल वस्तुएं अपान थर्टी थ्री इंटू हंड्रेड, यही आ जाएगा, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत का लाभ होगा, यानी कि लाभ कितना आ जाएगा, तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत, ठीक है। सिंपली क्योंकि यहाँ पे क्रय मूल्य के बराबर लाभ हो रहा है ग्यारह के, तो बस ये फार्मूला लग जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसी का देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है सत्रह गेंदों को सात सौ बीस रुपए में बेचने पर पांच गेंदों के लागत मूल्य के बराबर हानि होती है, ठीक है। तो प्रतिबा प्रतिबाल लागत मूल्य ये पूछ रहा है, तो इसको सिंपली हम मान के लगा देंगे। अगर एक बाल की हम सीपी यानी कि कॉस्ट प्राइस मान ले कितना एक्स रुपए, ठीक है। तो सत्रह बोले की कॉस्ट प्राइस कितनी आ जाएगी, सेवनटीन एक्स, ठीक है। अब सेवनटीन एक्स ये क्या आएगी, कॉस्ट प्राइस, यानी कि सत्रह एक्स, सत्रह में एक्स गुणा कर देंगे, इतने रुपए हमें खर्च करने पड़ेंगे। और बेच कितने के रहा, सात सौ बीस रुपए में बेचने पर उसे पांच गेंदों के लागत मूल्य के बराबर हानि हो रही है, तो इतने में बेच रहा है, तो यानी विक्रय मूल्य कम है, तो सीपी में एसपी जब लेस करेंगे, एसपी कितना सेवन ट्वेंटी, क्योंकि CP minus SP equal to loss होता है, ठीक है। तो यहाँ लॉस हो रहा है तो सीपी हमारा सेवनटीन एक्स है और एसपी कितना seven twenty equal to loss कितने का हो रहा है, पांच गेंदों के लागत मूल्य का, एक गेंद का लागत मूल्य कॉस्ट प्राइस एक्स माना है तो पांच गेंदों के कितने हो जाएगा फाइव एक्स। अब सॉल्व कर लेंगे हम यहाँ, तो आ जाएगा twelve x equal to seven twenty, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा सिक्सटी, तो कॉस्ट प्राइस आ गई, यही हमने मानी थी सिक्सटी रुपये, ठीक है। तो प्रतिबाल लागत मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस ही पूछा था पर बॉल, तो वो आ गया साठ रुपये, यही हो जाएगा हमारा आंसर। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है सौ पेंसिलों सौ पेंसिल को बेचने पर एक दुकानदार को बीस पेंसिलों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। तो अब यहाँ लाभ किसके बराबर हुआ, बीस पेंसिलों को विक्रय मूल्य के बराबर। तो अब दूसरा फार्मूला लगेगा जो कि हमने दिखाया था। तो यहाँ पे प्रॉफिट PROFIT इक्वल टू क्या हो जाएगा, जितना ही जितनी ही पेंसिलों का विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हो रहा है उन्हें हम ऊपर रखेंगे ट्वेंटी अपान, फिर क्या लिखा लिखा जाता है लेस करके, टोटल वस्तुओं में लेस करके लिखा जाता है। तो हंड्रेड में ट्वेंटी को लेस करेंगे तो अपान में कितना आ जाएगा एट्टी इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो कितना आ जाएगा फोर ट्वेंटी फाइव, तो प्रॉफिट कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, पच्चीस प्रतिशत का लाभ होगा, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है एक सौ चौवालीस मुर्गियों को बेचने पर महेश को छियानवे मुर्गियों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। तो यहाँ भी छियानवे मुर्गियों के विक्रय मूल्य के बराबर यानी सेलिंग प्राइस के बराबर हानि हो रही है। तो ऐसी स्थिति में क्या करते थे, लॉस PROFIT क्या होता था, जितनी जितनी वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हानि हो रही है उसको ऊपर लिखेंगे और अपॉन में यानी कि हर में क्या लिखते थे, दोनों को ऐड करके इस कंडीशन में लिखते थे। तो दोनों को हम ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा टू फोर्टी।
इंटू हंड्रेड ये आ जाएगा। जीरो से zero twenty four into four times जाता है तो यहाँ से आ जाएगा फोर्टी परसेंट, यानी कि लॉस कितना होगा फोर्टी परसेंट। ऐसी कंडीशन में उसे फोर्टी परसेंट का लॉस होगा। ठीक है, ये हो जाएगा हमारा आंसर। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नाइन नंबर दिया हुआ है कि मोहन ने दो हजार रुपये में पच्चीस किताबें खरीदी और उन्हें और उसे पांच किताबों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाते हुए बेच दिया। एक किताब का विक्रय मूल्य, यहाँ सेलिंग प्राइस एक किताब का पूछ रहा है, तो हम मान लेते हैं एक बुक का selling price S P X मान लेते हैं। तो ठीक है, तो यहाँ क्या हो रहा है, विक्रय पांच किताबों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हो रहा है। तो लाभ कब आता है, जब हमारा सेलिंग प्राइस ज़्यादा हो, तो selling price minus cost price equal to profit होता है। ठीक है, तो यही हम यहाँ पे लगा देंगे फार्मूला। तो सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस हमारे पास कितनी है, मोहन ने दो हज़ार रुपये में किताबें खरीदी तो दो हज़ार रुपये क्या हो गया कॉस्ट प्राइस, और किताबें कितनी खरीदी पच्चीस, तो पच्चीस किताबों को सेलिंग प्राइस कितना हो जाए, एक किताब का सेलिंग प्राइस हमने एक्स माना तो पच्चीस किताबों का सेलिंग प्राइस हो जाएगा पच्चीस x minus cost price CP घटा देंगे, सीपी कितना था पच्चीस किताबों का दो हज़ार माइनस दो हज़ार इक्वल टू आ जाएगा, इक्वल टू क्या आएगा लाभ। ठीक है, तो लाभ कितना हो रहा है पांच किताबों के विक्रय मूल्य के बराबर, एक किताब का विक्रय मूल्य है एक्स, तो पांच किताबों का पाँच एक्स। ठीक है, अब इधर पक्षांतर करके लेस कर लेंगे तो ट्वेंटी एक्स आएगा इक्वल टू टू थाउजेंड। ठीक है, सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी हंड्रेड, हंड्रेड रुपीज। ये हो जाएगा हमारा सेलिंग प्राइस, किसका, एक वस्तु का। ठीक है, तो यहाँ से एक वस्तु का हमारा सेलिंग प्राइस आ गया सौ रुपये, यही हमसे पूछा गया था, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास टेन नंबर दिया हुआ है, रुपये एक सौ पचास से तीन सौ के बीच के मूल्यों पर किताबें खरीदी जाती हैं, यानी कि कॉस्ट प्राइस कित, कितनी है, कॉस्ट प्राइस उसकी वन फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड, यानी कि इसके बीच में कहीं पे खरीदना है। ठीक है, और दो सौ पचास से तीन सौ पचास के बीच के मूल्यों पर बेचा जाता है, यानी कि सेलिंग प्राइस उसका कितना है दो सौ पचास से तीन सौ पचास के बीच में उन्हें बेचा जाता है। तो कह रहा है कि पंद्रह किताबों को बेचने पर अधिकतम लाभ, यहाँ पे अधिकतम लाभ पूछ रहा है, तो अगर एक किताब का अधिकतम लाभ आ जाए तो पंद्रह का हम निकालेंगे। तो अधिकतम लाभ कब होगा, अधिकतम लाभ इस कंडीशन में होगा जब कॉस्ट प्राइस मिनिमम हो और सेलिंग प्राइस मैक्सिमम। ठीक है, तभी हमें मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। ठीक है, तो मैक्सिमम प्रॉफिट निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, कॉस्ट प्राइस मिनिमम लेनी होगी और सेलिंग प्राइस मैक्सिमम लेनी होगी। तो यहाँ पे अधिकतम यानी कि मैक्सिमम प्रॉफिट क्या आ जाएगा एक वस्तु पर, एक वस्तु पर मैक्सिमम प्रॉफिट आ जाएगा। मैक्सिमम सेलिंग प्राइस यानी कि सेलिंग प्राइस मैक्सिमम कितना है three fifty minus minimum cost price कितना है वन फिफ्टी, वन फिफ्टी लेस करेंगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा प्रॉफिट आ जाएगा मैक्सिमम एक वस्तु का कितना आ जाएगा यहाँ से टू हंड्रेड। ठीक है, ये एक वस्तु का मैक्सिमम प्रॉफिट आ गया, ठीक है। लेकिन हमें चाहिए कितने का, पंद्रह किताबों का मैक्सिमम चाहिए। पंद्रह किताबों के लिए पूछा तो एक किताब का अगर दो सौ आया तो पंद्रह बुक्स का मैक्सिमम प्राइस हम निकालेंगे, फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करा देंगे, कितना हो जाएगा टू हंड्रेड इंटू फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा थ्री थाउजेंड। यही हो जाएगा हमारा आंसर थ्री थाउजेंड रुपीज, ठीक है। तो सिंपल यहाँ बस इतना था कि उसने हमसे मैक्सिमम प्रॉफिट पूछा था, तो मैक्सिमम प्रॉफिट किस कंडीशन में मिलेगा, जब हम कॉस्ट प्राइस मिनिमम ले, सेलिंग प्राइस मैक्सिमम ले, तो वही हमने ले लिया। तो एक वस्तु का हमने मैक्सिमम प्रॉफिट निकाल लिया, देन फिफ्टीन बुक्स का मैक्सिमम प्रॉफिट निकाल लिया और आंसर हमारा आ गया थ्री थाउजेंड रुपीज, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। तो ये, ये थी आज की हमारे PROFIT AND LOSS चैप्टर के दस क्वेश्चन, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर करें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ऐसे ही अन्य टॉपिक्स पर हम वीडियो बनाते रहेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.